हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं विकास और मैं आपसे का Knowledgebeem YouTube चैनल के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में मैं क्लास ट्वेल्व के इंग्लिश प्रोज का जो तीसरा लेसन है Deep Water अर्थात गहरा जल, इस लेसन का हिंदी एक्सप्लेनेशन लेकर आया हूं और इस लेसन का यह तीसरा पार्ट है। मैंने इससे पहले पार्ट वन व पार्ट टू पहले ही अपलोड कर दिया है। यदि आपने अभी तक उन्हें वॉच नहीं किया है तो आई बटन पर क्लिक करके या हमारे चैनल को विजिट करके आप उन्हें पहले वॉच कर लीजिए। तो इस तीसरा पार्ट को मैं शुरू करूं इससे पहले आपको बताना चाहूँगा, यदि आप बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए कंप्लीट इंग्लिश ग्रामर का या टेक्स्ट बुक का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे मोबाइल एप्लीकेशन Knowledgebeem को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिएगा। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए बगैर समय वेस्ट किए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं और Deep Water नामक इस लेसन का जो तीसरा पार्ट है उसे हम लोग देख लेते हैं और सीख लेते हैं। तो तीसरा पार्ट हमें यहाँ से स्टार्ट करना है। एंड then और तब, स्ट्रेंजली अजीब तरीके से या अजीब ढंग से, there was light वहाँ प्रकाश हुआ। Is am are was were या बी वर्ब होते हैं इसलिए होना अर्थ देते हैं। And then strangely there was light और तब अजीब तरीके से वहाँ प्रकाश हुआ या रोशनी हुआ। I was coming out मैं बाहर आ रहा था, of the awful yellow water उस भयानक पीले जल से, यानी मैं उस भयानक पीले जल से बाहर आ रहा था। एट लीस्ट, एट लीस्ट कम से कम, माई आइस मेरी आंखें, वर मतलब थी, कम से कम मेरी आंखें थी अर्थात मेरी आंखें जल से बाहर थी। माई नोज मेरी नाक, वाज मतलब था, ऑलमोस्ट मतलब लगभग, आउट मतलब बाहर, टू मतलब भी, यानी मेरी नाक भी लगभग बाहर थी। Then मतलब तब, I started मैंने शुरू किया, डाउन मतलब नीचे, और थर्ड टाइम तीसरी बार, यानी तब मैं तीसरी बार नीचे शुरू किया अर्थात नीचे जाना शुरू किया। आई सक मैंने खींचा, फॉर एयर, सक मतलब खींचना या चूसना, आई सक्ड फॉर एयर मैंने हवा के लिए खींचा अर्थात मैंने हवा की तलाश की, एंड गॉट वाटर और जल प्राप्त कर लिया। The yellowish, the yellowish वह पीला सा, लाइट मतलब रोशनी या प्रकाश, वाज गोइंग आउट बुझ रहा था, वह पीला सा प्रकाश बुझ रहा था या समाप्त हो रहा था। Then मतलब तब, आल एफर्ट मतलब पूरे प्रयास, सीज मतलब समाप्त होना, देन आल एफर्ट सीज तब पूरे प्रयास समाप्त हो गए। आई रिलैक्स्ड मैं आराम करने लगा। इवन यहाँ तक कि, माई लेग्स मेरे पैर, फेल्ट मतलब महसूस किए, लिम्प तो लिम्प मतलब आपका होता है शक्तिहीन या लंगड़ाना, ठीक है। Even my legs felt limp यहाँ तक कि मेरे पैर शक्तिहीन को महसूस किया अर्थात यहाँ तक कि मेरे पैर शक्तिहीन हो गए। एंड और अ ब्लैकनेस एक अंधकार, sweep swept over, sweep over मतलब वश में करना होता है उसी का फॉर्म है। And a blackness swept over my brain और एक अंधकार मेरे मस्तिष्क, मेरे मस्तिष्क को वश में कर लिया अर्थात मेरे मस्तिष्क के ऊपर छा गया। And a blackness swept over my brain और एक अंधकार मेरे मस्तिष्क मेरे मस्तिष्क को वश में कर लिया या मेरे मस्तिष्क के ऊपर छा गया। It wiped out fears, it wiped out या सफाया कर दिया, फियर मतलब भय। It wiped out fear, इसने भय का सफाया कर दिया। विप मतलब पोछना या सफाया करना। It wiped out fear, इसने भय का सफाया कर दिया। It wiped out terror, इसने आतंक का सफाया कर दिया। There was no more panic, there was नहीं था, नो मोर और अधिक, पैनिक मतलब डर या भय, और अधिक भय या डर न था। It was quite, खामोशी थी, एंड पीसफुल और शांति थी। नथिंग कुछ नहीं था, टू बी अफ्रेड ऑफ भयभीत होने के लिए, यानी भयभीत होने के लिए कुछ था ही नहीं। This is nice, अच्छा है या अच्छा होता है। टू बी ड्रॉजी, ड्रॉजी मतलब नींद से भरा होना, यानी नींद से भरा होना अच्छा होता है। टू गो मतलब जाना, टू स्लीप मतलब सोने के लिए, यानी सोने के लिए नींद से भरा होना अच्छा होता है। नींद के लिए जाना, नींद से भरा होना अच्छा होता है। नो नीड कोई आवश्यकता नहीं है। टू जंप मतलब कूदने की, यानी कूदने की कोई आवश्यकता नहीं है। टू टायर्ड टू जंप, इतना थक गया हूं टू जंप की कूद नहीं सकता। एडवर्ब टू को रिमूव करेंगे तो कैन not आ जाएगा। टू टायर्ड टू जंप यानी इतना थक गया हूं कि कूद नहीं सकता या छलांग नहीं लगा सकता। It is nice अच्छा है। टू बी कैरिड यानी ढोया हुआ होने को, जेंटली मतलब धीरे धीरे, यानी धीरे धीरे ले जाया हुआ होना अच्छा होता है या धीरे धीरे ढोना अच्छा होता है। टू फ्लोट तैरना या उतराना, एलॉन्ग इन स्पेस आकाश में, यानी आकाश में या अंतरिक्ष में तैरना अच्छा होता है। टेंडर्स आर्म्स यानी कोमल बाहें, अराउंड मी मेरे चारों तरफ थी, यानी कोमल बाहें मेरे चारों ओर थी। टेंडर आर्म्स कोमल बाहें थी, लाइक मदर्स यानी ठीक माँ की तरह, यानी माँ की तरह कोमल बाहें मेरे चारों तरफ थी। Now I must go to sleep, अब मुझे अवश्य सोने के लिए जाना चाहिए। इसके बाद आई क्रॉस्ड मैंने पार किया, टू ओब्लिविजन, ओब्लिविजन मतलब विस्मृति या बेहोश, मैंने बेहोशी को पार किया अर्थात मैं बेहोश हो गया। And the curtain of life fell, और जीवन का कर्टेन पर्दा, फेल मतलब गिर गया, और जीवन का जो पर्दा है वह गिर गया था, तो उसे कुछ भी ज्ञात नहीं रहा। The next आगे, I remembered मुझे याद है, I was laying मैं पड़ा हुआ था, ऑन my stomach अपने पेट पर, यानी आगे मुझे याद है मैं अपने पेट पर पड़ा हुआ था, अर्थात पेट के बल पड़ा हुआ था, बिसाइड बगल में, the pool मतलब उस ताल के, यानी आगे मुझे याद है मैं उस ताल के बगल में अपने पेट पर पड़ा हुआ था, अर्थात अपने पेट के बल लेटा हुआ था, वोमिटिंग उल्टी करता हुआ, यानी आगे मुझे याद है मैं उस ताल के बिसाइड बगल में अपने पेट के बल लेटा हुआ वोमिटिंग उल्टी कर रहा था। द चाप वह लड़का, that through मी जो कि मुझे फेंका था, इन मतलब अंदर, वाज सेइंग कह रहा था, the chap that threw me in was saying, वह लड़का, चाप मतलब लड़का, वह लड़का जो कि मुझे अंदर फेंका था, वाज सेइंग कह रहा था, but I was only fooling कि मैं केवल, बट लेकिन, I was only मैं केवल, फूलिंग मजाक कर रहा था या मूर्ख बनाना, फूलिंग मतलब मूर्ख बनाना या मजाक करना, but I was only fooling लेकिन मैं केवल मजाक बना रहा था अर्थात मजाक कर रहा था या मूर्ख बना रहा था। समवन सेड किसी ने कहा, the kid मतलब लड़का या बच्चा, नियरली मतलब लगभग, डाइड मतलब मरना, यानी किसी ने कहा बच्चा लगभग मरने वाला था, यानी कि मर ही जाने वाला था। बी ऑल राइट now अब सब कुछ ठीक हो, लेट्स कैरी हिम चलो इसे ढोते या लेकर चलते हैं, to the locker room locker room को, चलो इसे लॉकर रूम को ढोकर लेकर चलते हैं। कैरी मतलब ढोना। सेवरल आवर्स लेटर यानी अनेक घंटों के बाद, I walked home मैं घर चला, यानी मैं घर पैदल चला, वॉक मतलब चलना, तो मैं घर चला या घर पैदल चला। I was weak मैं कमजोर था, एंड ट्रेवलिंग और कांप रहा था। I shook and cried, I shook मैं हिलता था, एंड क्राइड और चिल्लाता था। वेन जब, आई ले ऑन मैं पड़ा होता था, my bed अपने बिस्तर पर, यानी जब मैं अपने बिस्तर पर पड़ा होता था तो मैं हिलता था यानी कांपता था और चिल्लाता था। I could not eat मैं खा नहीं सकता था, that night उस रात्रि, यानी मैं उस रात्रि खा नहीं सकता था या भोजन नहीं कर सकता था। फोर डेज, फोर डेज यानी कुछ दिनों के लिए, अ हाउंटिंग फियर, हाउंट, हाउंट मतलब होता है बार बार आना, four days a haunting fear यानी फोर डेज यानी कुछ दिनों के लिए, अ हाउंटिंग फियर यानी बार बार आने वाला भय, वाज मतलब था, इन my heart मेरे हृदय में, यानी फोर डेज कुछ दिनों के लिए, haunting fear was in my heart मेरे हृदय में बार बार आने वाला भय था, यानी बार बार आने वाला भय था अर्थात बार बार वह भय याद आता था। The slightest exertion, the slightest थोड़ा सा, एक्जर्शन मतलब परिश्रम, अपसेट मी मुझे अपसेट कर देता था, यानी परेशान कर देता था। मेकिंग मी मुझे बना रहा था या मजबूर कर रहा था, ओबली हिलने को, इन the नीस मतलब घुटनों में, तो ओबली मतलब हिलना होता है या फिर आपका अस्थिर होता है। द स्लाइटेस्ट एक्जर्शन अपसेट यानी थोड़ा सा परिश्रम मुझे परेशान कर देता था। Making me wobbly in the knees घुटनों में, घुटनों में आ, ओबली कर देता था, हिलना कर देता था, यानी घुटनों में कपकपी कर देता था। And sick to my stomach और मेरे पेट को सिक कर देता था, अस्वस्थ कर देता था, यानी मेरे पेट को बीमार कर देता था या मेरे पेट में दर्द करता था। The slightest exertion upset me making me wobbly in the knees and sick to my stomach यानी थोड़ा सा परिश्रम मुझे परेशान कर देता था, मेरे घुटने में कपकपी कर देता था और पेट में दर्द कर देता था या पेट को अस्वस्थ कर देता था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं।
I never went back to the pool, I never went back मैं वापस कभी नहीं गया, टू द पूल मतलब उस ताल को, मैं उस ताल को वापस कभी नहीं गया। आई फियर्ड वाटर, मैं जल से डरने लगा था या भयभीत होने लगा था। आई अवॉइडेड इट, मैं इससे बचता था, अवॉइड मतलब बचना। वेन इवर जब कभी, I could मैं बच सकता था, नहीं जब कभी मैं बच सकता था मैं इससे बचता था। अ फ्यू ईयर्स लेटर कुछ वर्षों के बाद, when I came to know जब मैं जान गया, द वाटर्स मतलब जल, ऑफ द कास्केड तो कास्केड झरने, यानी कुछ वर्षों के बाद जब मैं कास्केड से झरने के जल को जान गया, I wanted to get into them मैं उनमें प्राप्त होना चाहता था, अर्थात मैं उनमें जाना चाहता था। एंड when ever I did और जब कभी मैंने किया, वेदर या तो I was wading the Titan or bumpering river, या तो मैं टाइटन अथवा बम्परिंग नदी में पानी में चल रहा था, तो वेड मतलब होता है पानी में चलना, तो and whenever I did और जब कभी मैंने किया, whether I was way whether I was wading the Titan or bumpering river, या तो मैं टाइटन अथवा बम्परिंग नदी में जल में चल रहा था, or bathing in the warm lake of the Goat Rocks अथवा गोट रॉक्स के वार्म लेक में स्नान कर रहा था। द टेरर वह भय, that had seized me in the pool जो कि मुझे उस ताल में सीज मतलब पकड़ा था अर्थात जकड़ा था, वुड कम बैक वापस आ जाएगा, अर्थात वह डर वापस आ जाएगा। इट वुड टेक पोजेशन से अधिकार कर लेगा, पोजेशन मतलब अधिकार करना या कब्जे में लेना। It would take possession of me वह मुझ पर अधिकार कर लेगा, कंप्लीटली मतलब पूरी तरह से, यानी कि वह मुझ पर पूरी तरह से अधिकार कर लेगा, यानी मुझ पर पूरी तरह से जकड़ लेगा। माई लेग्स मेरे पैर वुड बिकम हो जाएंगे पैरालाइज शक्तिहीन, यानी मेरे पैर शक्तिहीन हो जाएंगे। आईसी होरर, आईसी बर्फीला, होरर मतलब भय, वुड ग्रैब पकड़ लेगा माई हार्ट मेरे हृदय को, यानी बर्फीला भय या आतंक मेरे हृदय को जकड़ लेगा या पकड़ लेगा, ग्रैब मतलब पकड़ना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। दिस हैंडीकैप या कठिनाई या फिर अक्षमता, स्टे विद मी मेरे साथ ठहरा रहा अर्थात बना रहा। As the years rolled by जैसे जैसे वर्ष रोल्ड बाई गुजरते गए, यानी जैसे जैसे वर्ष बीतते गए या अक्षमता या कठिनाई मेरे साथ ठहरा रहा या बना रहा। इन कैन्यूज छोटी नाव में, ऑन मेन लेक्स यानी मेन के झीलों पर, मेन के झीलों पर छोटी नाव में फिशिंग मतलब मछली पकड़ना, फॉर लैंड लॉक्ड सेलमन यानी भूमि से गिरे हुए सेलमन मछली, यानी मेन के झीलों पर छोटी नाव में भूमि से गिरे सेलमन मछली को पकड़ना। Bass fishing in New Hampshire यानी न्यू हैम्पशायर में बास मछली को पकड़ना। Trout fishing on the Deschutes and Metolius in Oregon और आरेन में मेटोलियस और डेस्चूट पर ट्राउट मछली को पकड़ना।
Fishing for salmon on the Columbia at Bumpering Lake in the Cascades, यानी कास्केट्स में बम्परिंग झील पर और कोलंबिया में सेलमन मछली को पकड़ना या सेलमन मछली का शिकार करना। वेयर इवर I went, जब कभी मैं जाता था, द हाउंटिंग फियर, बार बार आने वाला भय, ऑफ द वाटर मतलब उस जल का, हाउंट मतलब बार बार आना, यानी जल का बार बार आने वाला भय, फॉलोड मी, मेरा पीछा करता था। When ever I went, जब कभी मैं जाता था, the haunting fear of the water, जल का बार बार आने वाला भय, फॉलोड मी, मेरा पीछा करता था। इट रुंडिया बर्बाद कर दिया था माई फिशिंग ट्रिप्स, मेरी मछली पकड़ने की यात्राओं को, मेरी मछली पकड़ने की यात्राओं को यह समाप्त कर चुका था या बर्बाद कर दिया था। डिप्राइव्ड, वंचित कर दिया था, मी मतलब मुझे, ऑफ the Joy, उस आनंद से, आप कैनिंग छोटी नाव में बैठने का, बोटिंग बड़ी नाव में बैठने का, एंड स्विमिंग और तैराकी करने का, यानी तैराकी करने, बड़ी नाव में बैठने और छोटी नाव में बैठने के आनंद से मुझे डिप्राइव्ड, वंचित कर दिया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। आई यूज्ड एवरी वे, मैंने प्रत्येक तरीके का प्रयोग किया, I knew, जो कि मैं जानता था, नहीं मैंने प्रत्येक तरीके का प्रयोग किया जो कि मैं जानता था, टू ओवरकम, विजय पा लेने को या जीत लेने को, this fear मतलब यह भय, यानी इस भय को जीत लेने के लिए या इस भय पर काबू पाने के लिए मैंने हर तरीके का प्रयोग किया जो कि मैं जानता था। बट it held, लेकिन यह पकड़ा था, मी मतलब मुझे, फिरमली मतलब दृढ़ता से, इन इट्स ग्रिप अपनी पकड़ में, लेकिन यह मुझे अपनी पकड़ में दृढ़ता से पकड़ा था। फाइनली मतलब अंततः, वन अक्टूबर मतलब एक अक्टूबर को, I decided मैंने निर्णय लिया, टू गेट मतलब प्राप्त करने का, एन इंस्ट्रक्टर एक प्रशिक्षक को, एंड लर्न और सीखने को, टू स्विम मतलब तैरना या तैराकी, यानी अंततः एक अक्टूबर को मैंने एक प्रशिक्षक प्राप्त करने और तैराकी सीखने का निर्णय लिया। I went to a pool, मैं एक ताल के पास जाता था, and practice five days a week, और एक सप्ताह में पांच दिन अभ्यास करता था, एन आवर ईच डे, प्रत्येक दिन एक घंटा, यानी मैं एक ताल के पास जाता था और प्रत्येक दिन एक घंटा एक सप्ताह में पांच दिन अभ्यास करता था। The instructor मतलब वह प्रशिक्षक, पुट मतलब रखता था, और बेल्ट मतलब एक बेल्ट अराउंड मी मेरे चारों ओर, यानी वह प्रशिक्षक मेरे चारों तरफ एक बेल्ट रखता था, यानी मुझे चारों तरफ एक बेल्ट से बांध देता था। अ रोप अटैच एक रस्सा जुड़ा हुआ, टू the belt मतलब उस बेल्ट से, यानी एक रस्सा उस बेल्ट से जुड़ा हुआ, वेंट थ्रू के माध्यम से जाना, देखिए went through a pulley, pulley मतलब घिरनी, यानी एक रस्सा उस बेल्ट से जुड़ा हुआ एक घिरनी के माध्यम से जाता था। दैट मतलब जो कि रन ऑन दौड़ता था, एंड ओवरहेड एक उठे हुए केबल मतलब केबल, यानी एक रस्सा बेल्ट उस बेल्ट से जुड़ा हुआ एक घिरनी से होकर जाता था जो कि एक उठे हुए केबल पर दौड़ता था। ही हेल्ड वह पकड़ा होता था, टू the end सिरे को, ऑफ the rope मतलब उस रस्से, यानी वह उस रस्से के सिरे को पकड़ा होता था, यानी जो शिक्षक था वह उस रस्से के सिरे को पकड़ा होता था।
एंड we और हम लोग वेंट बैक वापस जाते थे, एंड फोर्थ और आगे जाते थे, बैक वापस जाते थे, एंड फोर्थ और आगे जाते थे, अक्रॉस द पूल्स उस संपूर्ण ताल, यानी हम लोग उस संपूर्ण ताल के आगे पीछे आगे पीछे जाते थे, आगे पीछे करते थे। आवर्स एंड आवर्स यानी घंटों दर घंटों, डे आफ्टर डे यानी दिन दर दिन, वीक आफ्टर वीक यानी सप्ताह दर सप्ताह। On each trip across the pool, across मतलब पार करना, यानी उस ताल को पार करने की प्रत्येक यात्रा पर a bit of the panic यानी छोटा सा भय, अ बीट मतलब थोड़ा, पैनिक मतलब डर, यानी छोट, छोटा सा भय या डर सीज में मुझे पकड़ लेता था। सीज मतलब पकड़ना, यानी उस ताल, उस ताल को पार करने की प्रत्येक यात्रा, यात्रा पर छोटा सा भय मुझे पकड़ लेता था। ईच टाइम हर बार, द इंस्ट्रक्टर मतलब वह प्रशिक्षक, रिलैक्स्ड ढीला कर देता था, रिलैक्स मतलब ढीला या आराम। तो देखिए ईच टाइम प्रत्येक बार, द इंस्ट्रक्टर मतलब वह शिक्षक या प्रशिक्षक, रिलैक्स his hold अपनी पकड़ को ढीला कर देता था, ऑन the रोप मतलब उस रस्से पर, एंड और I went under और मैं नीचे जाता था। Some of the old terror यानी कुछ पुराने आतंक या भय रिटर्न्ड लौट आते थे, एंड और my legs मेरे पैर फ्रोज जम जाते थे, यानी कुछ पुराने आतंक लौट आते थे और मेरे पैर जम जाते थे। It was three month before the tension began to slack, slack मतलब कम होना या मंद होना या समाप्त होना। देखिए तो स्लैक मंद होना या समाप्त होना। इट वाज थ्री मंथ तीन महीने हो गए थे, बिफोर द टेंशन उस तनाव, बिगन टू स्लैक उस तनाव को कम होने से पहले, यानी उस तनाव को कम होने से पहले तीन मंथ हो गया थी। तनाव कम होने से पहले तीन मंथ हो गए थे, अर्थात तनाव कम होने में तीन महीने लग गए थे। देन मतलब तब, ही टॉट मी उन्होंने मुझे सिखाया, टू पुट रखने को, my face अपने चेहरे को, अंडर वाटर मतलब जल के नीचे, एंड एक्सेल और एक्सेल, इनहेल मतलब सांस लेना, एक्सेल मतलब सांस छोड़ना। तो देखिए देन ही टॉट मी तब उन्होंने मुझे सिखाया, to put my face under अपने चेहरे को अंदर रखने को, वाटर मतलब जल, जल के नीचे अंदर रखने को, एंड एक्सेल और सांस छोड़ने को, एंड टू रेज और उठाना, माई नोज और अपनी नाक को उठाने को, एंड हिल इनहेल और सांस को लेने को। यानी तब उन्होंने मुझे अपने चेहरे को जल के नीचे रखना और सांस छोड़ना और अपनी नाक को उठाना और सांस लेना सिखाया। आई रिपीटेड द एक्सरसाइज मैंने उस एक्सरसाइज का अब रिपीटेड दोहराया, मैंने वह अभ्यास दोहराया हंड्रेड्स ऑफ टाइम्स यानी कि सैकड़ों बार, यानी मैंने वह अभ्यास सैकड़ों बार दोहराया, बीट बाय बीट धीरे धीरे। I said मैं निकाल दिया, part of the panic, part मतलब भाग, ऑफ द पैनिक मतलब उस भय के, यानी मैंने उस घबराहट के भाग को निकाल दिया अर्थात दूर कर दिया, that सीज मी जो कि मुझे पकड़ा था, When my head went, जब मेरा सिर जाता था, अंडर वाटर, जल के नीचे। Bit by bit I shed part of the panic that seized me when my head went under water, यानी धीरे धीरे मैंने उस घबराहट के हिस्से को निकाल दिया, that seize मी, जो कि मुझे पकड़ लेता था या जकड़ लेता था, when my head went under water, जब मेरा सिर जल के नीचे जाता था। यानी धीरे धीरे मैंने उस घबराहट या डर के हिस्से को निकाल दिया जो कि मुझे जकड़ लेता था जब मैं जल के नीचे जाता था। तो स्टूडेंट्स इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। इसके बाद एक पार्ट और है इस चैप्टर का जो कि चौथा पार्ट होगा और उसमें यह लेसन जो है कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपको अच्छे से समझ में आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और मुझे कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा है कि नहीं, और कोई सुझाव हो तो भी कमेंट के माध्यम से बताइएगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much watching this video.